इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे C B F S T ten के दोस्तों आज के होने वाले फर्स्ट मैच के बारे में। दोस्तों आज का जो फर्स्ट मैच है इस टी टेन सीरीज का वो खेला जाएगा एस वी डी और दोस्तों ए जे एस टीम के बीच में। सबसे पहले देख लेते हैं दोनों टीमों का अभी तक टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस कैसा रहा है, किस टीम को हम लोग फेवर कर सकते हैं, कौन सी टीम दोस्तों इस मैच में स्ट्रांग है जिनके हम लोग मैक्सिमम बॉलर को टीम में ट्राई कर सकते हैं। तो एसवीडी की टीम दोस्तों एक मैच खेली थी टूर्नामेंट में जहां पे इनका लॉस रहा था और वन साइडेड इनका लॉस रहा था। वहीं एजीएस की टीम अभी तक इस टूर्नामेंट में दो मैच खेली है, एक मैच इनका विन रहा है और एक मैच इनका भी लॉस रहा है। अब बात करें इस मैच में स्ट्रॉन्ग टीम का, तो देखो दोस्तों एजीएस की जो टीम है ना मेरे को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है एज कंपेयर टू SVD. उसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगा। एजीएस टीम के पास दोस्तों पांच ऐसे गेम चेंजर प्लेयर है ना जो मैच को वन साइडेड कर देते हैं। पांच, एक दो नहीं दोस्तों, मैं पांच बोल रहा हूँ। इनके पास पांच ऐसे प्लेयर है जो इंटरनेशनल लेवल पे खेलते हैं। और वहीं एसवीडी का देखो तो इनके पास एक ही ऐसे प्लेयर मिलेंगे जो इंटरनेशनल लेवल पे खेलते हैं और बड़े ले, बड़े लेवल के प्लेयर है। तो इस मैच में कोशिश कीजिएगा कि एजेएस टीम को ही फेवर करके हम लोग कॉम्बिनेशन बनाएं और मैक्सिमम प्लेयर आप कोशिश कीजिएगा एजेएस टीम का ही रखने का। ये तो बात हो गया दोस्तों कॉम्बिनेशन का। साथ ही साथ बात कर ले पिच के बारे में, तो देखो दोस्तों यहाँ पे अभी तक जितने भी मैच हुए ना सभी मैच में बॉलर को ज़्यादा फेवर मिला है, तो इस मैच में भी बॉलर को ही ज़्यादा फेवर मिलेगा। एवरेज स्कोर डिपेंड करता है टॉस पे। यदि एजीएस की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है तो एवरेज स्कोर आपका 80 और 100 के बीच में रहना चाहिए, और यदि दोस्तों एसवीडी की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है तो एवरेज स्कोर आपका दोस्तों घट के 70 और 90 के बीच में आ जाएगा, ठीक ना, मे बी इससे भी कम चला जाए। ये हो गया दोस्तों ये पिच के बारे में। अब हम लोग बात कर लेते हैं कॉम्बिनेशन कैसे लेके जाएंगे, स्मॉल लीग में किस ग्यारह प्लेयर को ट्राई करेंगे, ग्रैंड लीग में कौन सा प्लेयर हम लोग के लिए ट्रम्प कार्ड रहेगा, कैप्टन बीसी किसको करेंगे इस मैच में। टोटल इन्फॉर्मेशन हम लोग देखने वाले इस वीडियो में, जो आपको एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन बनाने में खूब हेल्प करेगा, ठीक ना। और एक और चीज़ दोस्तों, मैंने जो भी अपना फाइनल कॉम्बिनेशन आगे आपके साथ वीडियो में शेयर किया है, ध्यान रखिएगा यदि सभी प्लेयर खेले उस टीम से आप चले जाइएगा, यदि कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो टेलीग्राम चैनल पे मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक ना, प्लेयर को और कॉम्बिनेशन को। तो आप लोग दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, इसका लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दो, इससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आइएगा, फर्स्ट ऑप्शन आपको ए ठाकुर का मिलेगा, जिनको आपको गलती से भी ना ड्रॉप तो करना ही नहीं है। ओपन बैटिंग करने आएंगे, बहुत अच्छे प्लेयर है, फर्स्ट मैच बहुत अच्छा इन्होंने खेला था, सेकेंड मैच ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाए थे, बट आप लेके जाओ। आर चोपड़ा दोस्तों मेनली आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट देते हैं, मैं अभी इनको टीम में पैक नहीं कर रहा हूँ। आप रखना ही चाहते हो ना तो आप के अब्बास को रख लो, क्योंकि आपको ये दो नंबर पे बैटिंग करने आ जाएगा। आर चोपड़ा दोस्तों आपको पाँच नंबर पे बैटिंग करने आए, तो रिस्क लेना हो तो के अब्बास को आप ट्राई कर सकते हो। मैं अभी के लिए दोस्तों ए साकुर को रखा हूँ। अब आ जाते हैं बैटिंग सेक्शन। तो बैटिंग सेक्शन में फर्स्ट ऑप्शन आपको एन अरशद का मिलेगा। देखो दोस्तों एन अरशद मेनली बैटिंग तो आपको तीन नंबर पे करता है, अच्छा प्लेयर है, बॉल को देख के स्कोर करता है, लेकिन ये टी टेन का मैच है और ये थोड़ा स्लो खेलते हैं, तो इसी वजह से मैं अभी इनको टीम में नहीं रख रहा हूँ, क्योंकि यार एक तो दस ओवर का मैच ही है और ज़्यादा ये स्लो खेलेंगे तो मे बी बड़ा स्कोर आपको नहीं कर पाए, बहुत ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट ना दे पाए, और सामने जो टीम है बहुत स्ट्रॉन्ग बॉलिंग है। S Kalyan must important pick है, सभी मैच में ओपन बैटिंग करेंगे और लास्ट मैच में तो यार भाई ने दो ओवर बॉलिंग भी कर दिया था। लक इनका इतना बेकार था दोस्तों, इतना ज़्यादा बेकार था कि बॉलिंग से भी विकेट नहीं मिला और बैटिंग से भी भाई ने उस मैच में जीरो रन स्कोर किए। लेकिन ड्रॉप मत करना, ओपन बैटिंग दो ओवर का बॉलिंग किसी भी मैच में गेम चेंजर बन सकते हैं। कैप्टन भी सी कर लो ना, रिस्क लेना हो तो, सेफ जाना हो मत करना, रिस्क लेना हो तो कर सकते हो। टी परेरा को मैं नहीं रखूंगा दोस्तों, नीचे से एस शाह को आप ट्राई कर सकते हो, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएंगे फर्स्ट राउंड, आप इनको ले सकते हो। फर्स्ट मैच तो टोटली फ्लॉप गया था, जीरो रन ही स्कोर किए थे। फिर नीचे आर अहमद, यदि ये प्लेयर खेले ना तो प्लीज़ रख लेना, फर्स्ट मैच नहीं खेले थे इसी वजह से मैं अभी इनको टीम में नहीं रख रहा हूँ, बट यदि खेलेंगे तो मेरे स्मॉल लीग टीम में भी होंगे, ग्रैंड लीग टीम में भी होंगे, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। यदि ये खेलता है तो दो ओवर तो हंड्रेड परसेंट फिक्स रखिए, बॉलिंग करेगा और ओपन बैटिंग भी करने आएगा, ठीक ना। बहुत उनका बहुत अच्छा इनका रिसेंट मैचों का परफॉर्मेंस रहा था। नीचे और भी प्लेयर देखें तो इनमें से कोई भी प्लेयर खेलेगा ना तो मैं उनका स्टैट्स आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। मेनली जो मैं अभी प्लेयर आपके साथ शेयर किया है, एस कल्याण हो गए, नीचे से शाह हो गए या आर अहमद हो गए, ये तीन प्लेयर ही बैटिंग सेक्शन से बेस्ट है। अब बात कर ले ऑलराउंडर सेक्शन, तो ऑलराउंडर सेक्शन में एच कौशिक का फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा। देखो दोस्तों फर्स्ट मैच में S Kaushik first round batting भी किए थे, एक ओवर बॉलिंग भी किए थे और फर्स्ट मैच भाई का अच्छा रहा था। लेकिन सेकेंड मैच में ना बैटिंग से totally flop, zero run score किए और वहीं दोस्तों बॉलिंग से भी इनको चांस मिला नहीं। तो इस मैच में इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन ये एक ऐसा ऑप्शन है ना जिन पे दोस्तों आप रिस्क ले सकते हो। रिस्क क्यों लेना, तो जैसा मैंने बताया दोस्तों लास्ट मैच में टोटली फ्लॉप गया, और स्पेशली तब रिस्क लेना जब दोस्तों एजीएस की टीम बैटिंग सेकेंड करती है, ठीक ना। मे भी दोस्तों सेकेंड बैटिंग में क्या होगा कि इनके टॉप ऑर्डर ही मार के रन खत्म कर दे तो इनको बैटिंग का चांस ही नहीं मिलेगा। लेकिन बैटिंग फर्स्ट यदि एजीएस की टीम करती है फिर आप ड्रॉप मत करना, ठीक ना। इस तरह का थोड़ा थोड़ा रिस्क लेना पड़ता है, और रिस्क ऐसे नहीं कि किसी भी को उठा के रख लिए, सिचुएशन के हिसाब से रिस्क लोगे तब आपका कॉम्बिनेशन हमेशा सही बनेगा और जल्दी फ्लॉप नहीं होगा। ए लकारा मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है, दो ओवर आपको बॉलिंग करके देंगे, ड्रॉप नहीं कीजिएगा, सभी लोग इनको कैप्टन भी कर रहे हैं। बैटिंग नीचे करते हैं, यही एक प्रॉब्लम है कि स्मॉल लीग में कैप्टन करे या ना करे, आगे मैं आपको कैप्टन बीसी वाले सेक्शन में और भी क्लियर करूंगा। फिर नीचे दोस्तों आपको एस खान का ऑप्शन मिलेगा। भाई साहब लास्ट मैच में भाई ने बहुत ही कमाल का इनिंग खेला था। इनके जब सभी बैट्समैन फ्लॉप हो रहे थे वहां पे भाई ने चौंतीस रन स्कोर किया था एक स्ट्रॉन्ग टीम के अगेंस्ट। टीम में रख रहा हूं दोस्तों, ठीक ना, बॉलिंग नहीं करेंगे, एज अ बैट्समैन ही मैं रख रहा हूँ। फिर नीचे एन प्रॉज का ऑप्शन मिलेगा। सिलेक्शन इनका भी हाई है, लेकिन दोस्तों ये मेरे को विकेट टेकर बॉलर लगते नहीं है। लास्ट मैच में जीरो विकेट लिए, दो ओवर बॉलिंग किए। फर्स्ट मैच में भी एक विकेट गलती से इनको मिल गया था, एम्पायर ने गलत डिसीजन दे दिया था, वहाँ पर भी प्लस पॉइंट बस यही था कि दो ओवर बॉलिंग किए थे। तो इस प्लेयर पे ऐसा नहीं है कि आपको लेके ही जाना है, आप इनको ड्रॉप करके अदर प्लेयर पे भी रिस्क ले सकते हो। ए मलिक में रख रहा हूँ, आठ परसेंट सिलेक्शन है। इस मैच का मेरा फर्स्ट ट्रम्प कार्ड प्लेयर यही बनना चाहिए क्योंकि सिलेक्शन कम है और खिलाड़ी अच्छा है। जो लास्ट इन्होंने दो टी टेन मैच खेला है इसी सीरीज का, दोनों मैच में भाई ने दो दो ओवर का बॉलिंग किया। लक बहुत खराब था कि दोनों मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, सामने इस उतना स्ट्रांग टीम नहीं है, बैटिंग उनका कमजोर है, और ये जो एस जी एस के जितने भी बॉलर है जो दो दो ओवर का बॉलिंग करते हैं उनको तो रखना पड़ेगा ना, क्योंकि विकेट गिरेगा तो कौन लेगा। सिंपल सा बात है दोस्तों, ए जी एस के बॉलर ही लेंगे। फिर नीचे का ए इरफान नहीं ड्रॉप करना है, गलती से भी नहीं। दो ओवर आपको बॉलिंग साथ ही साथ ओपन बैटिंग करने आएंगे, मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है, इनको आप ड्रॉप मत करना, ठीक ना। नीचे और भी ऑप्शन देखें तो एक और नाम आपको मैं शेयर करना चाहूँगा, ए सैफुर। यदि दोस्तों खेलता है तो बहुत ही तगड़ा ऑलराउंडर प्लेयर है, यदि खेले तो डायरेक्ट आपके टीम में होने चाहिए। ओके, चलिए अब बात कर ले हम लोग बॉलिंग सेक्शन। तो बॉलिंग सेक्शन में S Ahmad must important pick है दोस्तों, दो ओवर का कंप्लीट बॉलिंग करके देंगे, ड्रॉप नहीं कीजिएगा। ए सांगवान फर्स्ट मैच खेले थे और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा था, लेकिन सेकेंड मैच ये खेले नहीं। यदि खेलते तो हम लोग डेफिनेटली टीम में रखेंगे, कुछ नहीं सोचना है, बट नहीं खेलेंगे तो फिर ड्रॉप करके ही चलेगा। एच आलम दोस्तों लास्ट मैच में एक ओवर बॉलिंग करके एक विकेट आपको प्रोवाइड किए थे, अच्छे बॉलर मेरे को लगते हैं, बहुत विकेट टेकिंग तो नहीं लगते हैं। यदि एसबीटी की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो मैं मे बी ड्रॉप कर दूं, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग करेगी तो मैं इनको लेके जाऊंगा, ठीक ना। और यदि आप इनको ड्रॉप कर रहे हो तो आपके पास ऑप्शन क्या क्या है मैं वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बैटिंग सेक्शन से एक तो आप एस शाह को ट्राई कर सकते हो, आर अहमद खेले, आर अहमद को आप पिक कर लेना इनके जगह, ठीक ना। फिर नीचे आपको एम मानी का ऑप्शन मिलेगा, तेरह परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन हम लोग पिक कर सकते हैं। रीजन मैं बताता हूँ, लास्ट मैच में दो ओवर का कंप्लीट बॉलिंग की है, विकेट नहीं मिला है, लेकिन भाई ने बहुत अच्छा बॉलिंग किया था। ए चली को दोस्तों मैं नहीं रख रहा हूँ, बॉलिंग फर्स्ट में ट्राई करना हो कर सकते हो। रिस्क लेना हो ना तो आप एक गफ्फार पे रिस्क लेना, बहुत अच्छा बॉलर है। लास्ट मैच में भी भाई ने एक ओवर का कंप्लीट बॉलिंग किया था, विकेट नहीं मिला था, लेकिन जानते हो यदि आपने लाइव मैच देखा होगा तो इनके बॉल पे दो कैच ड्रॉप हुआ था, एक ही ओवर में दो कैच ड्रॉप हुआ था। अब डिपेंड ये करता है कि यार खिलाड़ी अच्छा है, फील्डर कैच ही छोड़ दे तो कुछ कर नहीं सकते हैं, तो रिस्क लेना हो तो बारह परसेंट सिलेक्शन में ये एक बंदा अच्छा रहेगा आपके लिए।
अब बात करें इस मैच के रिगार्डिंग कैप्टन बीसी ऑप्शन। देखो दोस्तों, यदि एजीएस की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो S Thakur captain vice captain S Kalyan में जाऊंगा। यदि दोस्तों सेकेंड बैटिंग करती है तो फिर मैं एस कल्याण कैप्टन और वाइस कैप्टन ए लकारा। रीजन मैं बताता हूँ क्यों ऐसे करना चाहिए। देखो एजीएस की टीम बैटिंग फर्स्ट करे तो एस ठाकुर के पास चांस रहेगा कि वो बड़ा स्कोर कर सकते हैं, लेकिन यदि दोस्तों एजीएस की टीम बैटिंग सेकेंड करे और सामने वाले टीम यदि तीस पचास रन पे ही ऑल आउट हो जाएगा तो इनको तो चांस ही नहीं रहेगा बड़ा स्कोर करने का, तो ये चेंजेस कर सकते हो। एस कल्याण को कैप्टन बीसी करने का रीजन बताता हूँ। लास्ट मैच में ओपन बैटिंग भी की और सबसे इंपॉर्टेंट दो ओवर का बॉलिंग करके गए हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन बीसी करना खराब ऑप्शन मेरे को नहीं लग रहा है। तो अभी के लिए दोस्तों आप लोग इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद यदि दोस्तों इस टीम में कोई भी चेंजेस करना होगा ना, टॉस को ध्यान में रखते हुए या प्लेइंग इलेवन को ध्यान में रखते हुए, I hope आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिया होगा। नहीं किया दोस्तों तो कर लेना, इसका लिंक नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और सब्सक्राइब करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। तो फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.